हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल टेंस्टू लान आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं गौस्ट्यूर्म से रिलेक्टिड उसकी एक एप्लिकेशन के बारे में जिसका नाम क्या है? इस चार्ज स्पेरिकल शेल में अब आप सोच रहे होंगे कि ये चार्ज स्पेरिकल शेल होता क्या है और इसमें हम करने क्या वाले हैं अब आपने जैसे वाटर बॉटल्स देखी होंगी वो क्या होती है? उनके मतलब उपर से तो उनका सर्फिस होता है बट अंदर से वो क्या होती है खाली होती है सेम उसी तरह हम इसमें चार्ज स्फेरिकल शेल में भी क्या करेंगे चार्ज होगा उसे हम उसकी सर्फिस पे डिस्ट्रिब्यूट कर देंगे और फिर हम यह देखेंगे कि उसके अकॉर्डिंगली इलेक्ट्रिक फिल्ड कैसे एक्ट कर रही है इलेक्ट्रिक फिल्ड चेक करने के लिए हम इसमें तीन पॉइंट्स कंसीडर करेंगे तीन तरह की जगाओं पर हम यह देखेंगे कि electric field due to this surface charge अलग-अलग points पे कैसे तरह act कर रही है सबसे पहला point हम लेंगे outside this surface second point लेंगे इस surface के उपर और third point लेंगे इस surface के अंदर तो हम इन तीनों surface पे रख के last में एक result निकालेंगे और उसके according हमें एक graph भी बनाएंगे जिससे हमें यह पता चलेगा कि आखिर यह electric field किस तरह तीनों points पे अलग-अलग तरह act कर रही है तो इस topic को अच्छे समझने के लिए वीडियो को last तक देखें आईए हम शुरू करते हैं अपना आज का topic देखिए हमने सबसे पहले क्या लिया है consider a charge spherical shell हमने एक spherical shell ले लिया है जिसके उपर charge कितना है क्यों जो मैं आपको पहली बता चुकियों यह charge spherical shell है इसके उपर plus q charge uniformly इसके उपर distribute है only surface की उपर यह बात का हमने धिया रखना है और इसका radius कितना है capital R तो इसकी surface charge density क्या होगी sigma is equal to q by 4 pi r square अब हम यहाँ पे क्या लिया है यहाँ पे यह क्या है एक sphere है तो जो surface charge density होता है इसका formula क्या होता है charge per unit area तो हमने sphere का area ले लिया है surface area 4 pi r square यह क्या होगी हमारे पास equation number 1 मैंने बताया है कि हम क्या करेंगे p point consider करेंगे r distance के उपर अलग अलग points पे from charge spherical shell जहाँ पे हम क्या करना चाहते है electric field intensity calculate करना चाहते है हम p point consider करने के लिए cases discuss करेंगे first second and third case सबसे first case क्या है कि जब r जो small r है small r कहां कौन सा distance है p जिस point में पढ़ा है उसका distance है वो पहली बता चुके है let p is any point at a distance r कि point p अगर हम outside the surface consider करेंगे तो भी r लेंगे on the surface consider करेंगे तो भी r और inside the surface consider करेंगे तो भी r ही लेंगे और first case में अगर r small r capital r से बढ़ा है इसका मतलब कि point p है वो कहां लाई कर रहा है outside the shell अब यहां पर आपको दीख रहा है यह था हमारा वो circle जिसके उपर क्योचाज uniformly distributed था और इसका radius कितना था और हमने small r distance पे p point consider कर लिया है पी point हमने जहां consider किया है उसके around भी एक Gaussian surface draw कर दिया है और वहां पे हमने एक small area element ले लिया है df और हमें पता है जहां जिस जो area element होता है वो हम surface के एकदम normally लेते हैं और electric field भी surface के normally act कर रही है so now according to gauss theorem यहां पे जब हम p point पे gauss theorem लगाएंगे तो gauss theorem क्या कहती है surface integral of e.ds किसके equal है 1 by epsilon or times charge enclosed in the closed surface कि इस closed surface के अंदर कितना charge है यह इसके equal होता है और e.ds जब हम dot product हटाएंगे तो cos theta means e.ds के बीश में angle कितना है वो तो आपको पता ही है कि ds भी normal है इस surface के और electric field भी normally outward हो रही है so इन दोनों के बीच का angle कितना हो गया 0 तो cos 0 degree cos 0 क्या होता है 1 और electric field क्या है electric field को हम इस integration से बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि electric field due to this circle स्पियर गॉशन सर्फिस होने के कारण रेडियस सेम है रेडियस सेम है तो at every point जो electric field act कर रही है वो भी सेम होगा इसलिए electric field क्या होगई constant होगई constant होने के कारण हमने उसे क्या किया इंटिग्रेशन से बाहर निकाल लिया इंटिग्रेशन से बाहर निकालने के बाद अंदर क्या रह जाएगा integration के integration of ds किसके को अला गया क्यों बाई अपसाइलर नॉट ds means total surface area of this sphere की यह जो p का Gaussian surface है उसका total surface area of this sphere according to this p point क्या होगा 4 pi small r square क्योंकि small r distance है उस p point तक का इसी कारण यहाँ पे ds की जब हमने integration करी तो वो क्या आ गया 4 pi r square किसके equal q by epsilon not तो electric field किसके equal आ जाएगी 1 by 4 pi epsilon not into q by r square q by 4 pi epsilon not यह सब तो क्या है constant है तो electric field किसके directly proportional हो गई 1 by r square के अब यहाँ पे हम यह सब भी बहुत सकते हैं कि electric field 1 by r square के directly proportional है या तो आप यह कह दे कि electric field inversely proportional है r square के क्योंकि अगर r square को अकेले देखें तो उसके तो यह inversely proportional है पर अगर 1 by r square के देखें तो उसके क्या है directly proportional और हम इसको surface star density की form में भी निकाल सकते हैं equation 1 में हमने surface star density क्या लिया था q by sigma is equal to q by 4 pi r square तो q की value क्या आ जाएगी sigma into 4 pi r square तो यहाँ पे इस equation में q की value जब हमने fill की तो 4 pi r square into sigma 4 pi से 4 pi cancel हो गया electric field की value क्या आ गई इन surface star density r square sigma by epsilon naught small r square यह तो होगी electric field intensity की value in surface star density अब हम electric field intensity की value देखते हैं medium में क्या होती है हमें पता है absolute permittivity कि किसके equal होता है epsilon by epsilon naught तो हम जो epsilon था हम उसे ले रहे थे यह हम epsilon naught मतलब medium के लिए हम क्या साथ में add कर सकते हैं k absolute permittivity की value को भी साथ में add कर सकते हैं इससे पहले हम क्या लिख रहे थे is equal to 1 by 4 pi epsilon into q by r square पर अगर हम medium के लिख रहे हैं तो हम साथ में absolute permittivity भी add कर सकते है epsilon not into k उसके साथ क्या हो जाएगा multiply हो जाएगा तो electric field की value in medium के लिए हमारे पास जो derivation आएगी जो equation आएगी वो क्या हो जाएगी यह वाग अब बात करते हैं हम अपने second case की first case में तो हमने जो point r consider किया था p point at small r distance वो कहां किया था outside the surface second case हम क्या लेते हैं कि जो small r है वो capital r के equal है इसका मतलब क्या हुआ कि जो point p है वो कहां लाई कर रहा है on the surface of shell जैसे कि आप देखी रहे हैं कि यह था shell r distance capital r इसका radius और small r वो distance था जहां पे हम p point को consider कर रहे थे और इस case में हम p point को इसी shell के surface के ऊपर consider कर रहे हैं और इसी p point पे हम क्या ले रहे हैं एक small area element ds चुई surface के normal है और electric field भी normal है जिसके according हम यहां भी देख सकते हैं कि gauss theorem के according हमारे पास जो equation है वो क्या आ गई surface integral of e dot ds किसकी equal है 1 by epsilon or times charge enclosed in the closed surface यहां पे भी p point है तो इसके surface पे इसका मतलब q charge back करी रहा है और eds जब हम dot product हटाएंगे तो क्या आएगा cos theta यहां भी e or ds के बीच में angle क्या है zero तो zero degree cos zero क्या होता है one और electric field क्या है according to this sphere this spherical surface at every point due to same radius same act कर रही है it means electric field क्या है constant इसलिए यहां भी electric field क्या आ गई integration से बाहर और अंदर क्या रहेगा के रहा ds किसकी equal है q by epsilon or not ds की integration है जब हमने करी according to this area इसका surface area क्या होगा sphere का 4 pi capital r square क्योंगी यहां पर यह क्या है हमने surface के उपर यह ले लिया था इसलिए area क्या आ जाएगा 4 pi capital r square किसके equal आ गया q by epsilon or not electric field की value क्या निकल के आ रही है हमारे सामने 1 by 4 pi epsilon not into q by capital r square on the surface जो value हमारे पास निकल के आई है वो सारी की सारी क्या है constant है और उसकी at every point हर एक जगा पर value क्या है maximum है जब हम electric field यह point p को surface के उपर consider करते हैं surface के उपर consider करने पर electric field की value maximum इसलिए आई है क्योंकि हमें पता है जैसे जैसे हम distance जादा दूर होता जाएगा वैसे-वैसे electric field की value क्या होती जाएगी कम होती जाएगी एलेक्टरीट Л ild हमेशा किया होता है इन्वर्सली प्रपोर्पोर्शनल होता है इसका मतलब जित्णा ज़्यादे दूर इसे कि निलेक्टरिक पीड हमेशा क्या होती जाएगे यहां पर यहां पर जो electric field हमने कहां देखी on the surface देखी surface के उपर तो electric field की value maximum होनी है इसलिए at this point on the surface electric field की value हमारे पास निकल क्या ही वो क्या ही constant and maximum यहां भी in the form of surface charge density हम इसकी value निकाल सकते हैं क्योंकि जगह हमने क्या fill कर दिया 4 pi capital r square sigma अब यहां पर 4 pi 4 pi भी cancel हो गया और r square भी cancel हो जाएगा तो value क्या रह जाएगी e की sigma by epsilon not यह तो हो गई surface charge density की form में medium की form में भी हम epsilon के साथ क्या लिख दें के absolute permittivity तो वो क्या हो गया medium की form में भी हमारे पास electric field density की value आ जाएगी अब हम बात कर चुके हैं दो cases के बारे में अब हम बात करेंगे अपने last case case third के बारे में इसमें हम क्या करने वाले हैं हम क्या करेंगे जो अब p point लेंगे इसका मतलब p point का जो distance था small r अब हो क्या हो जाएगा इस capital r से भी छोटा हो जाएगा इसका मतलब point p जो हम लेने वाले हो अब हम कहां लेगे इस shell के अंदर लेंगे यह था अमारा shell जिसका radius था capital r अब हमने point p कहां लिया इस shell के अंदर लिया और उसका radius कितना है smaller तो according to Gauss theorem यहाँ पर भी act होगी E ds is equal to 1 by epsilon or times charge enclosed in the closed surface अब इसमें हमने जब लिखा कि electric field का जो surface integral है वो इसकी equal है तो हमें यह भी पता होना चाहिए कि हम यह जो charge लेते थे पहले दो cases में जब हमने outside the surface लिया या उस surface की उपर लिया तो charge actually act कर रहा था पर जब हमने point पे inside the shell ले लिया तो inside the shell तो कोई charge है ही नहीं जैसे मैंने आपको शुरुआत में water bottle की example दी थी तो water bottle के उपर अगर हम बात करें water bottle के उपर अगर उसके surface पे अगर कोई भी charge act कर रहा है तो उसके जो inside है उसका अंदर वाला surface है उसके उपर तो charge नहीं होगा क्योंकि वो तो इसके सिरफ surface के है उपर है उसका अंदर उसके अंदर वाला part तो hollow है सेम इसी तरह इस शेल के spherical shell के अंदर भी सिरफ surface के उपर charge की हमने बात करी थी उसके अंदर वाला जो surface है वो तो पूरा खाली है इसी कारण जब हम पी पॉइंट इस सर्फिस के अंदर ले रहे हैं तो इसके अंदर चार्ज प्रेजेंट ही नहीं होगा इसी कारण यह जो surface integral थाई डोड डी एस का वो किसकी इक्वाल आ गया one बे और सादर नोट टाइम्स हम यहाँ पर क्या लेते थे चार्ज इन क्लोज जिन दर ख्लोज सर्फिस पर इस क्लोज सर्फिस का अंदर तो कोई charge है ही नहीं इसलिए charge की value क्या आ गई जीरो तो तो जो value आ यह यह electric field की वो किसके equal आ गई, 0 के, equal, क्योंकि surface integral करें हम हटा भी ले, तो last में electric field की value हमने निकाल नहीं है, लियस तो constant ही नहीं, तो electric field की value क्या आ गई, 0 आ गई, इससे हमें यह पता चलता है कि जो electric field है, hollow spherical shell के अंदर क्या होता है, 0 होता है, क्योंकि इसके अंदर कोई charge present नहीं हो अब हम बात करेंगे, इन तीनों cases से निकले हुए results की, और एक graph draw करेंगे, और आप कोई भी बताऊंगी कि इस graph को हम draw कैसे कर सकते हैं, first case में हमने क्या लिया था कि जब p point surface के बाहर है, इसका मतलब small r, इस capital r से क्या है, बड़ा है, उस time electric field कि इसके directly proportional आया था, 1 by r square के, यह हम यह कह सकते हैं, electric field inversely proportional था, r square के, second case क्या था कि जब हमने r को उसके surface, point p को spherical shell के surface के उपर ही ले लिया था, इसका मतलब small r और capital r क्या थे, इस उरे के equal थे, उस time electric field की value क्या आयी थी, constant और maximum, third case में, जब हमने point p को inside this shell लिया, तो small r, capital r से छोटा था, तो उस situation में electric field की value क्या आगई, जीरो है, तो हमने graph draw किया, यहाँ पे ले लिया, जब r, small r, capital r से छोटा है, यहाँ पे जब small r, capital r के equal है, और third position जब small r, capital r से बढ़ा है, यहाँ पे होगई electric field, maximum, जब small r, capital r से छोटा है, in case third, तो electric field की value क्या है, जीरो, इसलिए electric field की value यहाँ पे क्या हुई, जीरो हुई, और फिर second case में, जब small r, capital r, एक दूसरे के equal थे, तो electric field की value क्या थी, maximum, तो यहाँ पे क्या होगई electric field की value, maximum, फिर्स्ट case जो हमने किया था, जबसमे, small r, capital r से बढ़ा था, उसके according, electric field, one by r square के directly proportional था, तो वो उसके directly एकदम decrease हो रहा है, तो देखा हमने यहाँ से इन results से graph withdraw कर लिया, उमीद है आप लोग को यह topic अच्छे से समझा गया होगा, वीडियो पसंद आई हो तो इसे like करें, मेरे channel को subscribe करें, thanks for watching my video